Hello friends, SK fashion designer में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन जो है आपको मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, आज हम बाजू का डिज़ाइन बनाएंगे, हाफ स्लीव्स का डिज़ाइन बनाएंगे। ये बाजू आप डिज़ाइन जो है ब्लाउज़ के ऊपर भी बना सकते हो और कुर्ती के ऊपर भी बना सकते हो। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। बाजू की कटिंग मैंने कर ली है और देखो ऐसे सेंटर में से मैंने इसको यहाँ से देखो हल्की सी गुलाई दी है। ऐसे हमने बाजू का यहाँ पे डिज़ाइन बनाना है जो कि हमने सेंटर में एक ये देखो ये वाली शेप दी है। अब हमने क्या करना है, एक कपड़ा लेना है और बाजू को उल्टी करके रख के ये देखो ऐसी उल्टी करके रखेंगे और जैसी हमने शेप दी है उसी के हिसाब से हम यहाँ पे सिलाई लगा के कपड़े को अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए ऐसे हमने कपड़े को अटैच कर लेना है। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। अब हम ये एक्स्ट्रा जो कपड़ा है नीचे वाली साइड से इसको कट कर देंगे। ये देखो अब ये जो कोना है यहाँ पे मैं एक कट लगा लूँगी और गुलाई में हमने छोटे छोटे से कट्स लगा लेने हैं ताकि उल्टाने में जब भी हम इसको सीधा करें तो गुलाई इसकी बिल्कुल परफेक्ट आए। तो छोटे छोटे कट मैंने लगा लिए हैं। अब फ्रेंड्स हम इसको सीधा करेंगे। एक्स्ट्रा जो इसका ये जो पट्टी मैंने लगाई है एक एक इंच की चौड़ी पट्टी रख के बाकी कपड़ा जो है मैं इसका कट कर दूंगी। तो ये कपड़े को मैंने कट कर लिया है। अब इसको सीधा करके एक सिलाई देखो मैं इसके ऊपर लगाऊंगी। यहाँ पे मार्जिन को जो है, जो हमने एक्स्ट्रा पट्टी लगाई है मार्जिन नीचे वाली साइड को करके और एक सिलाई लगा लेंगे। इसके ये सिलाई के साथ क्या होता है कि फिनिशिंग जो है गुलाई एकदम से अच्छी आएगी और फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। तो ये सिलाई हमने ज़रूर लगानी है। ये देखो मार्जिन जो है, जो दबाव हमारा था वो हमने जो एक्स्ट्रा पट्टी लगाई है उस साइड को किया है, बाहर वाली साइड को, और ऊपर से एक सिलाई लगा दी। अब इसको मैं फोल्ड कर लूँगी। पहले मैं प्रेस के साथ इसको बिठा लूँगी। ये देखो ऐसे करके, और इसके ऊपर प्रेस लगा दूँगी। प्रेस चला के थोड़ा सा इसको बिठा दूँगी।
अब इसको हम फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे हम तुरपाई नहीं करेंगे, हम सिलाई ही लगाएंगे, क्योंकि मैंने ना इसके ऊपर लेस लगानी है, इसीलिए मैंने जो है यहाँ पे सिलाई लगा दी। अगर यहाँ पे लेस ना लगानी हो तो यहाँ पे हमें हम तुरपाई कर सकते हैं। तो जो ये सिलाई मैं लगा रही हूँ ना, ये सिलाई जो है हमारी लेस के नीचे दब जाएगी, तो छुप जाएगी लेस के नीचे। तो धागा भी मैंने किसी और कलर का ही, थोड़ा लाइट कलर का लगाया है। अब ये दो इंच चौड़ी मैंने पट्टी ली है, एक येलो वाली और एक जो है ग्रीन वाली। तो दो बाई दो के मैं ये सारे पीस जो हैं कट कर लूँगी, जितने मुझे चाहिए उतने कट कर लूँगी। और हमने देखो ऐसे ट्रायंगल बना के एक येलो कलर का और एक ग्रीन कलर का, ये देखो ऐसे फोल्ड किया और फिर से फोल्ड कर लिया। और ऐसे ही सारे जितने मुझे चाहिए सारे मैं डिज़ाइन जो हमने ये बनाना है सारा मैं ऐसे ही तैयार कर लूँगी। ये देखो ऐसे फोल्ड करूँगी और एक बार फिर से ऐसे फोल्ड हमने करना है। और बस ऐसे ही हमने सारा पैटर्न जो है तैयार कर लेना है, एक ग्रीन कलर का और एक जो है येलो कलर का। तो ऐसे फोल्ड करके एक बार फिर से ऐसे फोल्ड करेंगे। और जो हम ये ट्रायंगल बना रहे हैं, इनका इसकी जो ओपन साइड है ना, हमने एक साइड को ही रखनी है। इस बात का हमने ध्यान रखना है कि जो ओपन साइड है वो हमने एक साइड को ही रखनी है। ये ना हो कि किसी की ओपन साइड हमने दूसरी साइड को रखी रख ली और एक ही दूसरी साइड को। तो हमने सेम एक साइड को रख के सारा जो है ये पैटर्न तैयार कर लेना है। तो एक साइड से मैंने स्टिच कर लिया है। अब ऐसे ही बराबर करके इसको थोड़ा सेट करके दूसरी साइड को भी हमने सिलाई लगा लेनी है। ये देखो बिल्कुल धीरे धीरे करके हमने जो है सिलाई लगानी है। तो इसके नीचे मैंने पेस्टिंग पेपर जो है चिपका लिया है ताकि स्टेबल रहे। आप इसको चाहे तो कपड़े के ऊपर भी पहले ही कपड़ा लगा के उसको लगा सकते हो, बना सकते हो, लेकिन मैंने बाद में इस पे पेस्टिंग पेपर चिपका लिया। अब यहाँ से मैं एक छोटी सी एक इंच चौड़ी पट्टी कट करूँगी, जो कि ये जो हमने पैटर्न बनाया है ना, इसके साइड में हमने पाइपिंग निकालनी है। तो एक दोनों साइड पे एक एक पट्टी हमारी हो गई। पहले हमने ऊपर से ये देखो फोल्ड कर लेना है और ऐसे हमने सीधी इस पर सिलाई लगा देनी है।
ऐसे ही मैं दूसरी साइड पे भी इसका फिर से ऐसे ही रिपीट करके दूसरी साइड पे भी हमने एक पट्टी लगा लेनी है। तो ये देखो पट्टी हमारी लग चुकी है। ऐसे हमने फोल्ड करके एक पाइपिंग निकालनी है। अब इसका जो एक्स्ट्रा मार्जिन है ना, इसको हम कट कर देंगे, नहीं तो हमारी पाइपिंग जो है मोटी निकलेगी। तो हमने मार्जिन जो है बिल्कुल थोड़ा थोड़ा रखना है ताकि हमारी जो पाइपिंग है थोड़ी बारीक सी निकले। अब ये देखो ऊपर वाली साइड से सिलाई लगा के पाइपिंग निकाल देंगे। ये देखो सेम ऐसे ही मैं दूसरी साइड पे भी पाइपिंग जो है निकाल लूँगी। तो ये देखिए पाइपिंग हमारी लग चुकी है और देखो कितना फिनिशिंग के साथ हमारा ये पैटर्न जो है बन के तैयार हुआ है। पाइपिंग भी हमारी कितनी अच्छी सी लगी है। अब हम क्या करेंगे, बाजू पे जो हमने एक सिलाई लगाई थी ना, उस सिलाई के ऊपर मैं लेस लगा दूँगी, जो कि ये जिग जैग वाली लेस होती है, ये देखो। और सिलाई भी हमारी छुप जाएगी और बाजू का डिज़ाइन जो है वो भी सुंदर लगेगा। तो जहाँ पे हमने सिलाई लगाई है सेम उसी के ऊपर ही मैंने जो ये जो लेस है वो लगाई है। ये देखो यहाँ से कोना बना के और तो ये देखो एक लाइन हमने लगा ली है और एक लाइन मैं जो है नीचे वाली साइड पे भी लेस की लगा दूँगी। तो ये नीचे वाली साइड भी हमने लेस लगा ली। ये देखो अब हमने जो ये पैटर्न बनाया था ना, इसके ऊपर लगाएंगे। हम पहले बाजू का पूरा सेंटर कर लेंगे। सेंटर पे ऊपर से मैं एक कट लगा लूँगी। ये देखो अब ऐसे रखेंगे नीचे वाली साइड को और पूरा बराबर करके हमने इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। ये देखो पूरा बराबर से करके सेंटर में रख के और सिलाई लगा देंगे। जो हमने पाइपिंग निकालने के लिए एक सिलाई लगाई थी ना, उसी सिलाई के ऊपर एक सिलाई हम और लगा देंगे और नीचे से इसको पक्का करके कट कर लूँगी और ऐसे ही दूसरी साइड पे भी सिलाई लगा के। तो ये देखो हमारा कितना सिंपल सा और कितना सुंदर डिज़ाइन जो है बनके तैयार हो गया। और अब हम इसको थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। तो इसके ऊपर जो है मेरे पास एक सीक्वेंस है जो कि काफ़ी सुंदर है, जो इसके साथ बहुत ही अच्छे लगेंगे। मल्टी शेड है उसका, जैसे कभी ग्रीन और येलो शेड पड़ रही है, मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये वाले लगाऊंगी, ये देखो कितने अच्छी सी इसकी शेड पड़ती है। तो मल्टी कलर का इसका शेड पड़ता है, जब ऐसे येलो ग्रीन ऐसे इसका शेड आता है तो देखो इसके साथ कितना अच्छा ये मैच हो गया। ये देखो ऐसे मैं इसके ऊपर जो है, जो हमारी ये स्पेस बची है जब जहाँ पे कि हमने लेस लगाई है, यहाँ पे ये सारे मैं देखो सीक्वेंस लगा दूंगी और बहुत ही सुंदर हमारा ये डिज़ाइन देखो बन के तैयार हो गया। तो किसी भी सूट की बाजू पे आप ये डिज़ाइन बना सकते हो और ब्लाउज़ की बाजू के ऊपर भी बना सकते हो और ऐसे ही आप गले का डिज़ाइन भी बना सकते हो। तो फ्रेंड्स आप बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.